नमस्कार, आपका स्वागत है। तो चलिएगा आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोगों ने टेस्ट में आप काफ़ी लोगों के अच्छे मार्क्स हैं, कुछ लोग 36 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए सही, कुछ 32, कुछ 30 और कुछ लोगों के थोड़े कम रह, क्वेश्चंस रह गए। तो उन्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो दोबारा से बार बार रिवाइज़ करें और उसी टेस्ट पेपर को एक बार देखेगा कि आपसे गलती कहाँ पर हुई है और आप कहाँ पर भूल रहे हैं, ठीक है। टेस्ट पेपर का मतलब ये नहीं होता है कि आपने बस टेस्ट पेपर दे दिया और अपने आंसर्स मिला लिए। जी नहीं, आपको अच्छे से दोबारा से देखना है कि आप कहाँ कहाँ पे भूल रहे हो और कहाँ पे गलती करी थी, और उनको आप कहीं पे नोट बना के लिख सकते हैं, मार्क में लिख सकते हैं कि इस चीज़ में गलती हो रही है, ताकि वो दोबारा गलती जो मेन एग्ज़ाम होगा उसमें ना हो। अभी गलती करिएगा जितनी कर सकते हो, मेन एग्ज़ाम में गलती नहीं करनी है, ठीक है। तो चलिएगा एक देख लेते हैं कि लास्ट वीडियो में एक दो लोगों ने क्वेश्चन पूछे हुए थे कि क्या जो सारे आर्टिकल हैं, ठीक है, एक से और तीन सौ पचानवे आर्टिकल हमारा लास्ट नंबर लिखा हुआ है तीन सौ पचानवे, ठीक है। बट आर्टिकल तो बहुत ज़्यादा हैं क्योंकि बीच में ए बी सी डी करके ऐसे ऐड हो गए हैं तो वो चार सौ से ऊपर जाते हैं, चार सौ सत्तर के आसपास नंबर है। तो क्या सारे याद करने हैं? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा पॉसिबल भी नहीं है। अब आप जैसे यूपीएसआई एग्जाम दे रहे हो तो पंद्रह सोलह थोड़ा एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे आ सकता है, ठीक है। तो क्या आप मतलब उनके लिए क्या चार सौ सत्तर के करीब आर्टिकल याद करोगे? जी बिल्कुल नहीं याद करने, किसी भी एग्जाम के लिए पूरे चार सारे के सारे आर्टिकल से याद करने की ज़रूरत नहीं होती है। और वो याद करने होते हैं सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, और जो कि पता चलता रहता है जब पढ़ते हैं कि कौन कौन से आर्टिकल्स याद रखने हैं, और कुछ अपने माइंड में एक ओवरऑल आइडिया रखना होता है। और कौन से आर्टिकल्स याद करने हैं जो सबसे ज़्यादा बार रिवाइज होते हैं, जो सबसे ज़्यादा बार लेक्चर्स में आते हैं और क्वेश्चंस में जो पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछे गए हैं और जो मॉक टेस्ट में आते हैं, ठीक है, उतने ही आर्टिकल बहुत ज़्यादा अच्छे से याद करने हैं। और बाकी अगर आप कुछ आर्टिकल अच्छे से याद कर लेते हो तो बाकी आप एलिमिनेशन मेथड से मतलब कि गलत आंसर्स हटा के भी आप सही आंसर पे जा सकते हो, ठीक है। तो चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि एक और डाउट था। हाँ, उन्होंने पूछा था कि आर्टिकल 12 में भी राज्य की परिभाषा दी गई है और आर्टिकल 36 जब मैंने आपको डीपीएसपी में पढ़ाया था, आर्टिकल 12 और आर्टिकल 36 जब मैंने आपको डीपीएसपी में पढ़ाया कि इसमें भी राज्य की परिभाषा वही है जो आर्टिकल 12 मौलिक अधिकार के अंदर दी गई है। तो उनका क्वेश्चन ये था कि अगर एग्जाम में ये दोनों ऑप्शन आ जाते हैं तो इनमें से कौन से उसमें परिभाषा दी गई है राज्य की, तो वो कौन सा ऑप्शन करेक्ट करें। जी ऐसा नहीं होगा, एग्जामिनर भी सोच समझ के, वो थोड़े पढ़े लिखे होते हैं तो पेपर उसी हिसाब से बनाते हैं कि इस प्रकार का कन्फ्यूजन ना हो सामान्य तौर पे, ठीक है। कभी गलती से हो जाए वो अलग बात है। तो वो इस प्रकार से क्वेश्चन होगा कि मौलिक अधिकार में किस आर्टिकल में जो हमारी राज्य की परिभाषा है, स्टेट की परिभाषा है, वो दी गई है, तो आपका आंसर होगा बारह। और जो फंड वो डीपीएसपी में किस आर्टिकल में जो हमारे राज्य की परिभाषा दी गई है वो आएगा आर्टिकल छत्तीस। अगर आपका सीधा क्वेश्चन ऐसा हो जिसमें ये दोनों ही ऑप्शन दे रखें तो क्वेश्चन इस प्रकार से होगा कि हमारे संविधान में कौन से आर्टिकल में राज्य की परिभाषा दी गई है, तो आप आंसर चूज करोगे 12 और 36 दोनों, ठीक है। तो ये आपका ये डाउट कुछ क्लियर हुआ होगा। तो चलिएगा आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और देख लेते हैं कि लास्ट वीडियो में यहाँ पे एक थोड़ी राइटिंग मिस्टेक हो गई थी। ये है आर्टिकल 335, ठीक है। मैंने ये जो भाग 4 से बाहर के निर्देश पढ़े थे डीपीएसपी में, तो वहाँ पे था सेवाओं के लिए एससी एसटी के दावे, तो ये आएगा आर्टिकल 335 में भाग पार्ट 16 में, ठीक है। तो ये भी मेरे को किसी ने कमेंट सेक्शन में बताया था कि आपसे यहाँ पे लिखने में मिस्टेक हो गई है, तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको ऐसे कोई मिस्टेक पता चलती है तो आप बता सकते हैं। और वैसे भी मैं एक बार देखती हूँ लेक्चर बाद में कि कहीं पर कोई गलती तो नहीं हुई है राइटिंग मिस्टेक, ताकि नेक्स्ट वीडियो में वो क्लियर कर दिया जाए, ठीक है। ये तो बहुत ही कम, कोई भी चांस नहीं है कि आपके पास में अगर आप सारी वीडियोज़ देखते हो तो कोई गलत इन्फॉर्मेशन आपके पास में पहुँचेगी। तो चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। और आज का लेक्चर है बहुत ही सिंपल, बहुत ही सुपर इजी याद करने के लिए, इसको याद करने की कोई मतलब सबसे इजी चैप्टर लगता है, ठीक है। कुछ लोगों को हार्ड लगता है, बट मैंने कोशिश करी है कि आपको बहुत ही ईजी आपके लिए बनाऊं। तो आज का चैप्टर है मूल कर्तव्य, जिसको इंग्लिश में कहते हैं Fundamental duites, ठीक है। इनका मतलब क्या है मूल कर्तव्य? देखिए जो हमारे अधिकार, ठीक है, आपने मूल अधिकार, मौलिक अधिकार पढ़े हैं, जिन्हें मूल कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य भी कहा जा सकता है। तो देखिए इंसान का क्या होता है कि कर्तव्य, अधिकार मिल गए तो अधिकारों के साथ साथ कुछ ड्यूटीज, कुछ कर्तव्य भी होते हैं हमारे। तो उन्हीं के अधिकारों के साथ साथ लोगों को उनके कर्तव्य दिखाने के लिए ये हमारे संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए हैं। देखिए सीधा क्वेश्चन, क्या ये हमारे जो मूल संविधान है, जो ओरिजिनल संविधान था उसका हिस्सा थे? आंसर होगा नहीं, ठीक है। इतने से ही क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। किस भाग में आता है? भाग चार ए में आता है। कौन से अनुच्छेद में आता है? अनुच्छेद इक्यावन ए में आते हैं, ठीक है। अनुच्छेद इक्यावन ए में ही सारे हमारे जो मूल कर्तव्य हैं वो आते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं कि भाग चार ए में कौन सा मूल कर्तव्य, भाग चार ए में और अनुच्छेद इक्यावन ए में आते हैं, और इन्हें जोड़ा कब गया था? तो देखिए जब इन्हें जोड़ा गया था, एक स्वर्ण सिंह जो कमेटी बनाई गई थी, एक स्वर्ण सिंह कमेटी बनाई गई थी, और उन्हें बोला था कि आप कुछ इस प्रकार के मूल कर्तव्य जो रूस के संविधान से प्रेरित हैं, तो अपने देश के हिसाब से हमें कुछ सिफारिश दीजिएगा ताकि हम अपने संविधान में उनको डाल सकें। और उस टाइम पे इमरजेंसी भी चल चुकी थी, ठीक है। तो इमरजेंसी के हिसाब से कि लोगों को याद रहे कि भाई उनके मौलिक अधिकार हैं, तो खाली अधिकारों के पीछे ही ना पड़े रहे, लोगों को भी उनके कर्तव्य याद दिलाने ज़रूरी हैं। तो इसके लिए किया जाता है हमारे संविधान में बयालीसवां संशोधन। तो जो स्वर्ण सिंह समिति थी उन्होंने आठ मूल कर्तव्य जोड़ने का सुझाव दिया था, बट जोड़े गए थे दस मूल कर्तव्य, ठीक है। दस मूल कर्तव्य जोड़े गए थे और जब बयालीसवें संविधान संशोधन से उन्नीस सौ छिहत्तर में। सीधा क्वेश्चन, मूल कर्तव्य किस संविधान संशोधन से जोड़े गए हैं? बयालीसवें संविधान संशोधन से। कब जोड़े गए हैं? उन्नीस सौ छिहत्तर में। और कितने जोड़े गए थे उस टाइम पे? दस। देखिए, बयालीसवें और चौवालीसवें संविधान संशोधन में बिल्कुल कतई कंफ्यूजन नहीं रखना है आपको। और आप कैसे याद रख सकते हो, जब मेरे भी कोर्सेज खत्म हो जाएंगे तो मैं कोशिश करूंगी कि एक इधर साइड में तो चौवालीसवें संविधान संशोधन से क्या क्या हुआ और इधर बयालीसवें संविधान संशोधन से क्या क्या हुआ, आप ऐसे लिख के याद रख सकते हैं, ताकि एग्जाम में भाई होता है कन्फ्यूजन। अभी पढ़ाने में ईजी है और आपको लेक्चर पढ़ने में भी ईजी है, बट आप जब एग्जाम देने बैठते हो, जब एग्जाम हॉल में होते हो तो कन्फ्यूजन होता है, सबको होता है बयालीस चौवालीस, ठीक है। तो अब चलिएगा, अब आगे देखते हैं। तो अब दस, दस मूल कर्तव्य तो जोड़ दिए गए उन्नीस सौ छिहत्तर में, और एक मूल कर्तव्य जोड़ा गया, वो जोड़ा गया दो हज़ार दो में, ठीक है। तो अब वर्तमान में जो मूल कर्तव्यों की संख्या है वो है ग्यारह, और जो एक मूल कर्तव्य दो हज़ार दो में जोड़ा गया था, आपको अभी बताती हूँ और वो आगे भी बताएंगे कि वो कौन से संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। वो जोड़ा गया था छियासीवें संविधान संशोधन से दो हज़ार दो में, ठीक है। कौन सा संविधान संशोधन? छियासीवां संविधान संशोधन। और वो क्या था? वो कहता है ग्यारहवां जो हमारा मूल कर्तव्य है वो कहता है कि छः से चौदह वर्ष की जो उम्र के बीच के जो बच्चे हैं ना, जो छः से चौदह साल के बच्चे आते हैं, जो उनके माता पिता हैं, उनके जो पेरेंट्स हैं, ठीक है, कि अपने बच्चों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराना, ठीक है। माता पिता हमारा मतलब सबका ये कर्तव्य है कि जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे हैं उनको शिक्षा के अवसर प्रदान कराना। चलिएगा तो अब आगे बढ़ते हैं, हमने देख लिया कि ग्यारह मूल कर्तव्य हैं और ये आते हैं भाग चार ए से, भाग चार ए अनुच्छेद इक्यावन के ए में आते हैं और इसे हिंदी में कह सकते हैं अनुच्छेद इक्यावन के, ठीक है। ये हिंदी इंग्लिश ऐसे या ए बी सी डी से याद करना ज़्यादा सही रहता है। अगर आपको कै ख ग से रखना है तो आप उस हिसाब से भी नहीं याद कर सकते हो। जोड़ा गया स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पे बयालीसवें संविधान संशोधन से दस मूल कर्तव्य हैं। और ओरिजिनल संविधान जब जोड़े गए थे, ओरिजिनल संविधान में जो मूल संविधान था उसमें मूल कर्तव्य नहीं थे, इन्हें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया और दस थे तब जोड़ा गया और एक जोड़ा गया बाद में, ठीक है। तो देखिए सीधा क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि संविधान लागू होने के कितने वर्षों बाद में मूल कर्तव्य को हमारे संविधान में जोड़ा गया। तो उन्नीस सौ पचास में हमारा संविधान लागू हुआ था पूरी तरह से, तो जोड़ा कब गया? छब्बीस साल बाद, ठीक है, सीधा क्वेश्चन। और ये यहाँ पे दिए गए हैं अनुच्छेद इक्यावन ए, ठीक है, यहाँ पे स्मॉल ए बना लेना, अनुच्छेद इक्यावन ए से अनुच्छेद इक्यावन के तक, आर्टिकल फिफ्टी वन ए से आर्टिकल फिफ्टी वन के, के, के तक, ठीक है। तो चलिएगा, और देखिए हम जैसे फंडामेंटल राइट्स पढ़ चुके हैं कि जब अगर हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो हम सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। और हमने पढ़ा था डीपीएसपी भी पढ़ा था कि डीपीएसपी कोई मतलब सरकार पे दबाव नहीं बना सकते कि ना कानूनी रूप से लागू करूं। तो अब अब हम देखते हैं कि क्या मूल कर्तव्यों की कानूनी रूप से क्या वैल्यू है, मतलब वो किस जगह पे स्टैंड करते हैं। तो देखिए मूल कर्तव्यों के लिए हमारी जो सरकार है, जो सरकार है वो कुछ कानून लागू कर सकती है, ठीक है, वो विधि लागू कर सकती है और उन पे कुछ दंड का प्रावधान भी कर सकती है। अब आपने बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स देखे होंगे, तो जो सबसे सबसे ज़्यादा बार पढ़ा जाने वाला एग्जाम्पल, सबसे ईजी एग्जाम्पल जो हमारा जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, जिसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर कहा जाएगा, वो इसी चीज़ का एक एग्जाम्पल है। ठीक है, वो इसी चीज़ का एग्जाम्पल कैसे आपको कैसे पता चलेगा, अभी हम नेक्स्ट पेज पे वही पढ़ने वाले हैं कि कौन-कौन से कितने मूल कर्तव्य हैं, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कैसे मूल कर्तव्य को लागू करने का ही एक तरीका है। बट ये आ तो पहले गया था, मूल कर्तव्य तो उन्नीस सौ छिहत्तर में आए थे, बट ये तो उन्नीस सौ बहत्तर में ही आ गया था। और भी बहुत सारे हैं जिन, जैसे कि हमारे जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके सम्मान के लिए भी कानून लाए गए हैं। तो ये सारे कानून किस, किस, किसको प्रभावी बनाने के लिए संसद हमारी जो पार्लियामेंट है वो ला सकती है, वो ला सकती है मूल कर्तव्यों को प्रभावी बनाने के लिए कानून लाए जा सकते हैं। सीधा क्वेश्चन बन सकता है कि क्या मूल कर्तव्यों को प्रभावी बनाने के लिए कानून लाए जा सकते हैं? हाँ जी, लाए जा सकते हैं। ठीक है, और देखिए एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जो वर्मा समिति है, ठीक है, वर्मा समिति किससे रिलेटेड है? तो देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या हुआ था कि जो मूल कर्तव्य है, तो एक वर्मा कमेटी बनाई गई कि मूल कर्तव्यों को आप देखिएगा कि मूल कर्तव्य सही है कि नहीं, और उनको जो फोर्स में लाने के लिए, उनको लागू करने के लिए हमें किस प्रकार के और कानूनों की ज़रूरत है। तो मूल कर्तव्य को देखने के लिए जो एक समिति बनी थी उसे कहते हैं वर्मा समिति, वर्मा कमेटी, वो बनी थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। ठीक है, तो बहुत ईजी है। देखिए अभी तो इसमें याद करने का कुछ नहीं है, एक, एक दो बार देखोगे बहुत सबसे ईजी लगता है ये तो याद करने में। अब एक मैंने आपके लिए ट्रिक बनाई है, तो ट्रिक क्या, कैसे आप मूल कर्तव्य याद रखोगे, तो उसको एक बनाते हैं स्टोरी में। ठीक है, तो आर्टिकल इक्यावन ए से इक्यावन के तक है, तो आपको मैं एक स्टोरी सुनाती हूँ। तो देखिए जब हमारा ना संविधान बन रहा था, ठीक है, तो संविधान कैसे बना था हम पढ़ चुके हैं कि उसके लिए भाई बहुत राष्ट्रीय आंदोलन भी हुए थे। तो अब राष्ट्रीय आंदोलन हुए तो आंदोलन बिना एकता के नहीं सफल हो सकते हैं। ठीक है, तो राष्ट्रीय आंदोलन में लोगों ने दिखाई थी अपनी बहुत सारी एकता, और उनकी एकता दिखाने की वजह से क्या हुआ था, हमारी हुई थी देश की रक्षा। ठीक है, लोगों ने एकता दिखाकर करी थी देश की रक्षा। अब देश की रक्षा हो चुकी है, अब लोगों को है कि हमारा देश सुरक्षित है, तो देश सुरक्षित हो जाएगा तो लोगों में बढ़ेगा भाईचारा और देश में बढ़ेगा स्त्रियों का सम्मान। ठीक है, अब हमने ये देख लिए हैं पांच मूल कर्तव्य। अब इन्हें एक बार मैं आपको बताती हूँ कि ये कैसे कैसे हैं याद करने के लिए। और देखिए अब संविधान पहला देख लेते हैं कि देखिए पहला जो ये वाला मूल कर्तव्य है वो बात करता है संविधान के लिए। तो ये बात करता है कि संविधान का हमें पालन करना चाहिए और जो उसके आदर्श हैं जैसे कि संस्थाएं, संविधान के आदर्शों, संविधान और जो संस्थाएं हैं जो हमारे देश में, और राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान का आदर करें। तो ये हो जाता है हमारा पहला मूल कर्तव्य जो कि इक्यावन ए में आता है। जी यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान के बारे में ये वाला जो मूल कर्तव्य है वो राष्ट्रीय गीत के बारे में बात नहीं करता है। तो ये आपको बात रख, याद रखनी है कि जो पहला कर्तव्य है वो राष्ट्रगान के बारे में बात करता है, राष्ट्रगीत के बारे में बात नहीं करता है। आप इस प्रकार भी याद रख सकते हैं कि जो ज़्यादातर स्कूलों में राष्ट्रगान तो जरूर ही गाया जाता है, तो इसलिए राष्ट्रगान के लिए जरूर ही बात करता है, राष्ट्रगीत के लिए बात नहीं करता है। जी ऑप्शन में क्वेश्चन में आ सकता है कि देखिए जैसे ये है, ये वाला आप क्वेश्चन देखिएगा, राष्ट्रगान और ध्वज का सम्मान। अगर यहाँ पे राष्ट्रगीत होता तो ये वाला ऑप्शन गलत हो जाता, ठीक है। अगर यहाँ पे राष्ट्र मूल कर्तव्य हमारा किस बारे में बात करता है, ये बात करता है राष्ट्रगान ध्वज का सम्मान, तो ये वाला ऑप्शन इसलिए हमारा सही होगा। तो चलिएगा अब देखते हैं कि इक्यावन बी में क्या बात करी गई है। तो देखिए इक्यावन बी में ये बात करता है कि जो हमारे देश को जो स्वतंत्र कराने के लिए राष्ट्रीय आंदोलन आंदोलन जो हुए थे और जो उनसे प्रेरित वाले उच्च जो आदर्श थे, ठीक है, उन्हें हमें अपने हृदय में सजो के रखना चाहिए और उनका आदर सम्मान करना चाहिए। और ये जो फिफ्टी वन सी है, ठीक है, वो किस बारे में बात करता है कि जो भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की हमें अपनी रक्षा करनी चाहिए। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की हमें रक्षा करनी चाहिए। आर्टिकल 51 डी बात करता है कि जो देश की रक्षा हमें करनी चाहिए और और देश की राष्ट्र सेवा भी हमें करनी चाहिए। देश की रक्षा और देश की राष्ट्र सेवा। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके जो पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में भेजूँ तो जो ओरिजिनल जो इनकी भाषा लिखी हुई है संविधान में, तो मैं आपको वो भी भेज दूंगी, ठीक है। इसके साथ में पीडीएफ के साथ में वो अटैच करके वो वाला बुक से फ़ोटो लेके, तो वो वाला पेज मैं आपको इसके साथ में लगा के देख दूँ, भेज दूंगी। तो आपको अगर बिल्कुल जो संविधान में भाषा लिखी हुई है मूल कर्तव्यों की, आपको वो पढ़नी है तो आप वो भी पढ़ सकते हो। वैसे तो आप ये जो मैंने लिखे हैं कीवर्ड्स, ठीक है, कीवर्ड्स लिख याद करना आसान रहता है, तो आप ये कीवर्ड्स भी याद रख लेते हो ना, और जब आपका एग्जाम में ऑप्शन आएंगे, क्वेश्चन आएंगे मौलिक कर्तव्य से रिलेटेड, तो आप उन्हें आसानी से सॉल्व कर पाओगे। तो अब देखते हैं कि हमारा 51 ई किस बारे में बात करता है। 51 ई बात करता है कि लोगों में ना क्या कहते हैं, भ्रातत्व की भावना का निर्माण करना चाहिए, जो कि धर्म, जाति, भाषा और इन सब पे आधारित भेदभाव ना हो। और ये ऐसी बा-, ये इसी बारे में भी बात करता है। देखिए भ्रातत्व के बारे में बात कर ली, ठीक है, तो अब स्त्रियों के बारे में भी बात करना चाहिए। तो ये कहता है कि ऐसी प्रथाओं का त्याग करना चाहिए, ऐसी जो प्रथाएं हैं उनका त्याग करना चाहिए जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हों। तो ऐसी भी कोई प्रथा को बढ़ावा नहीं देना चाहिए जिनमें स्त्रियों का सम्मान ना हो। सीधा क्वेश्चन कि हमारे संविधान में स्त्रियों के सम्मान के बारे में किस में बात करी जाती है, तो फंडामेंटल, fundamental duites में, और वो कौन सा बात करता है, 51 ई। सीधा क्वेश्चन बन सकता है। आप ये देखिए जितने भी आपको दिख रहे हैं ना यहाँ पे लिखे हुए, इन सब इस, इस प्रकार से ज़्यादा क्वेश्चन बन सकते हैं कि हमारे जो मूल कर्तव्य हैं उनमें से इनमें से कौन-कौन सा ऑप्शन है। तो आपके पास तीन ऑप्शंस हो सकते हैं, यही हो और लास्ट ऑप्शन हो आपका उपयुक्त सभी, तो आपका उपयुक्त सभी हो जाएगा, और आपका एक ऑप्शन सही हो और बाकी ऑप्शन जो इनमें से कुछ ऑप्शन ना हो अगर वो हो तो आपका वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं कि अब यहाँ तक हमने स्टोरी देख ली, अब एक और अलग स्टोरी देखते हैं कि जो कि हमारी जो भारतीय संस्कृति है ना, भारतीय संस्कृति में हमेशा से करी जाती है पुराने टाइम से ही पर्यावरण की रक्षा की बात, ठीक है। जो भारतीय संस्कृति है वो करती है पर्यावरण की रक्षा की बात। जी वो कैसे, देखिए चाहे तो लोगों के अंधविश्वास थे, चाहे कुछ भी था, बट वो उन सबका था एक साइंटिफिक रीज़न, एक वैज्ञानिक कारण।
हम बोलते हैं अभी भी है कि देखिए इस वृक्ष की पूजा करनी चाहिए, पीपल के वृक्ष की पूजा करनी चाहिए, तुलसा जी के दीपक जलाना चाहिए। जी देखिए हर चीज़ का वैज्ञानिक कारण है हमारे यहाँ पे। तुलसा जी की फोटोसिंथेसिस करती हैं, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण करती हैं उस दीपक से। और रात को पेड़ों के नीचे, नीम के नीचे नहीं सोना चाहिए क्योंकि रात में वो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो हर चीज़ का ना एक वैज्ञानिक कारण है। तो हमारी संस्कृति पर्यावरण की रक्षा भी बात करती है और वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी दिखाती है, ठीक है। तो आपको दो चीज़ें तो ऐसे ही याद हो गई। और देखिए ये ये भी बात करती है हमारी संस्कृति की अब सार्वजनिक संपत्ति की तो हमें सुरक्षा करनी चाहिए और हिंसा से हमको दूर रहना चाहिए। तो आप इन्हें याद कर लेते हैं। अब आर्टिकल एफ में देखते हैं, 51 एफ हमारा किस बारे में बात करता है कि जो हमारी जो संस्कृति है, ठीक है, हमारी सामसिक संस्कृति है, कंपोजिट कल्चर इंग्लिश में कहा जाएगा, हमारी कंपोजिट जो कल्चर है उसे जो गौरवशाली परंपरा, जो उसकी गौरवशाली परंपरा चली आई है और उसका महत्व हमें समझना चाहिए, ठीक है। हमारी संस्कृति की गौरवशाली परंपरा और उसका महत्व समझना चाहिए। तो अगर आपको एक संस्कृति शब्द ही याद याद रहता है, ठीक है, और आपने मौलिक अधिकार थोड़े पढ़े हुए हैं, सॉरी मूल कर्तव्य थोड़े आपने पढ़े हुए हैं, तो आपका ये ऑप्शन गलत हो ही नहीं सकता है, ठीक है। अब आप देखते हैं कि पर्यावरण रक्षा के बारे में कौन बात करता है, तो ये आर्टिकल जो 51 जी है वो बात करता है पर्यावरण रक्षा के बारे में, जिसमें ये कहता है कि वन, झील, नदी, वन्य जीव की हमें जो रक्षा करनी चाहिए, ठीक है, और उनके लिए हमें दया का भाव रखना चाहिए। तो ये आर्टिकल जी इस बारे में बात करता है। आर्टिकल 51 एच बात करता है वैज्ञानिक दृष्टिकोण के बारे में। हमने अभी बिल्कुल पढ़ा है कि हमारी संस्कृति कैसे वैज्ञानिक दृष्टिकोण के बारे में बात करती है, और ये बात करता है कि हमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण बढ़ाना चाहिए, ज्ञानार्जन, ठीक है, ज्ञान को अर्पित इकट्ठा अर्जन करना चाहिए, और सुधार की भावना, मतलब समाज में सुधार की भावना का विकास करना चाहिए। यह आता है इस आर्टिकल के अंदर। अब देखते हैं कि आई जो हमारा 51 A, 51 A, B, C, D, E, ये हमने देख लिया। अब इसमें है कि हमारा आई किस बारे में बात करता है, तो ये बात करता है हमारा सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित और हिंसा से दूर रखने की बात करता है कि भाई देखिए हमारे यहाँ पे जो सार्वजनिक संपत्ति है, सार्वजनिक संपत्ति हो जाती है रेलवे, ठीक है, ऐसे रोड हो गया, रेलवे हो गया, जो सभी लोगों की है, जिसमें कोई प्राइवेट हाथ नहीं है, हर लोग जा सकते हैं, निजी संपत्ति नहीं है। अब जैसे आपके हमारे घर हो गए, ये है हमारी निजी संपत्ति, बट जो गवर्नमेंट स्कूल हो गए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हो गए, सरकारी अस्पताल, सरकारी और हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, ठीक है, और रोड, ये सब होती है सार्वजनिक संपत्ति। तो इसकी हमें सुरक्षा करनी चाहिए। और सुरक्षा कैसे होगी, हम हिंसा नहीं करेंगे। सीधा सुरक्षा कैसे होगी, हम हिंसा नहीं करेंगे। आप ऐसे ही चीज़ों को रिलेट करके याद रख सकते हैं। तो अब चलिएगा, अब देखते हैं। ये तो भाई बहुत इजी ट्रिक बनाई है मैंने, ठीक है, आप अपनी ट्रिक बनाइए, ऐसे रिलेट करें। एक उत्कर्ष नाम का बच्चा है और वो शिक्षा मांगता है, उत्कर्ष शिक्षा, ठीक है। तो देखिए इसमें ये क्या बात करता है, जे और के में देखते हैं तो आर्टिकल जो 51 जे है वो बात करता है कि देखिए जो व्यक्ति है, उत्कर्ष का मतलब होता है एक्सेलेंस, किसी चीज़ में बहुत बढ़िया करना, ऊपर जाना, ऊंचाइयों पे जाना। तो ये क्या बात करता है कि जो व्यक्तिगत और हमारी जो सामूहिक गतिविधियां हैं ना, उनमें हमें ऐसा अच्छा काम करना चाहिए ताकि हम उत्कर्ष, एक्सेलेंस की ओर बढ़ें और हमेशा प्रयास करना चाहिए। और जिससे कि हम अगर हम अपना अच्छा बढ़ेंगे, अच्छे उत्कर्ष की तरफ बढ़ेंगे तो हमारे राष्ट्र का भी विकास होगा। हर एक व्यक्ति से ही, एक एक व्यक्ति से ही राष्ट्र बनता है। तो एक एक व्यक्ति ही अगर अपने राष्ट्र के लिए अच्छा सोचेगा तो हमारे राष्ट्र का विकास अच्छा होगा। अब उत्कर्ष करता है पढ़ने की बात, तो छः से चौदह वर्ष के जो बच्चे हैं उनकी जो शिक्षा का अवसर उपलब्ध कराना, ये आता है इक्यावन के में, और ये जोड़ा गया था छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो से। सीधा क्वेश्चन बन सकता है कि ये वाला जो हमारा छः से चौदह वर्ष की जो बच्चों की शिक्षा का जो प्राप्त करने वाला जो हमारा संविधान संशोधन, ये मूल कर्तव्य है, ये कौन से संविधान संशोधन से जोड़ा गया, तो सीधा क्वेश्चन, ठीक है, यहीं से बनते हैं वही क्वेश्चन और कहीं से नहीं आते हैं, ऐसे ही बनते हैं थोड़ी चीज़ों को रिलेट करके और पुरानी चीज़ों से। अब ऐसा नहीं कि मूल कर्तव्य का जो क्वेश्चन आएगा वो इसी खाली मूल कर्तव्य से आएगा, उसमें फंडामेंटल राइट्स, पहले डीपीएसपी टाइप के भी कुछ ऑप्शंस डाले जा सकते हैं, ठीक है। तो पहले भी टॉपिक्स आपके क्लियर होने चाहिए। और आप अगर, मैं कहती हूँ कि आप अगर ये वाले से मूल कर्तव्य के टॉपिक उठा के कोई क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपके सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व होने की सही संभावना है इसी इतने छोटे से लेक्चर से। तो आप ये क्वेश्चन देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन देख, पहला क्वेश्चन बहुत ईजी अभी पढ़ा, दूसरा क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, तीसरा भी बहुत ईजी है, और चौथा क्वेश्चन इनमें से कौन कौन से मूल कर्तव्य हैं। तो देखिए ये हम पढ़ चुके हैं, राष्ट्रगान, ध्वज का सम्मान, ये हमारा मूल कर्तव्य है, ठीक है। अब ऐसा नहीं <coughs> कि आपको बिल्कुल यहीं पे एकदम से आपको पहला आंसर दिखा तो आपने पहला आंसर टिक कर दिया, जी आपको आगे भी बढ़ना, जितने आप धैर्य के साथ में पेपर सॉल्व करेंगे, जितना आप प्रेजेंट माइंड से, जितना आप उस वर्तमान समय में रह के अपना पेपर सॉल्व करेंगे, उतने ही आपके क्वेश्चन सही होने की संभावना है, उतनी ही आप कम मिस्टेक करेंगे। और देखिए ये ऑप्शन बी बात करता है वैज्ञानिक प्रवृत्ति का विकास। जी हम पढ़ चुके हैं कि हमारी जो संस्कृति है वो वैज्ञानिक प्रवृत्ति के बारे में भी बात करती है। और अब ऑप्शन सी है राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण, ये भी हम पढ़ चुके हैं। तो अब हमारा ऑप्शन इसमें आंसर क्या होगा, उपयुक्त सभी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपने क्वेश्चन सही कर सकते हैं। और देखिए अब इस आप अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको एक टॉपिक नहीं कराया है जो आपने बहुत जगह से पढ़ा भी होगा कि संविधान के स्रोत, मतलब कि जो हमारे संविधान के सोर्स हैं, जैसे कि अभी हमने यहाँ आपको यहाँ पे ये पढ़ाया कि मूल कर्तव्य रूस से लिए गए हैं और हमारे इमरजेंसी प्रोविजंस, हमारे आपातकाल की स्थिति, ये सारे हमारे कहाँ कहाँ से लिए गए हैं। तो देखिए मैं सोच रही हूँ कि आपके जब सारे टॉपिक कंप्लीट हो जाए तो आपको मैं इनको चैप्टर में भी कराती चल रही हूँ, यहाँ पे भी आपको मैं बताती चल रही हूँ बीच बीच में। तो जब आपके सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे, सारे चैप्टर्स कंप्लीट होने के बाद में अगर आप संविधान के स्रोत पढ़ते हैं तो आपको ये नहीं रहे, लगेगा कि भाई ये इतने सारे आ कहाँ से गए, ये हैं क्या, क्योंकि आप पहले पढ़ चुके हो तो आपको वो सारे एक जगह लिखने को लिखे हुए मिल जाएंगे, तो आपको याद करने में आसानी रहेगी, ठीक है।
मेरे को यही ज़्यादा ठीक लग रहा है। अगर आपको बीच में अभी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, बट वो ही ज़्यादा सही रहेगा कि पहले आप सारे क्वेश्चंस कर, सारे जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं वो कर लें और उसके बाद में उनके स्रोत देखें। और एक और चैप्टर है जो मैं वो ही सोच रही हूँ कि वो सारे चैप्टर कंप्लीट होने के बाद में कराया जाए, भारत के जो संविधान के जो महत्वपूर्ण संशोधन है जिनके एग्जाम में आने की संभावना है, वो भी मैं आपको सारा जो कोर्स है उसको ख़त्म होने के बाद में, ये दो चैप्टर्स मैंने आपको सारे कोर्स ख़त्म होने के बाद में कराए हैं। सोच कराने की सोच रही हूँ मैं, या मेरे को जब लगता है बीच में कराने की ज़रूरत है तो मैं अपने हिसाब से आपको करा दूंगी। और धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। और देखिएगा आपको पीडीएफ है वो Rojgar with Ankit Telegram channel में मिल जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो कृपया करके लाइक कीजिएगा और इसे शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन जाता रहे, ठीक है। और आप टेलीग्राम भी ज्वाइन करिएगा तो उसमें भी वीडियो का लिंक पोस्ट किया जाता है, तो आप वहाँ से भी वीडियो देख सकते हो। धन्यवाद।